क्या उठते बैठते आपके हड्डियों से कटकट की आवाज़ें आती है? गठिया, osteoarthritis जैसी प्रॉब्लम है, जोड़ों में दर्द और सूजन रहता है। ये हमारी बॉडी में calcium की कमी के कारण या लुब्रिकेंट की कमी आ जाती है तो इसके कारण ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। इसे क्लियर करने के लिए आज मैंने ये बिल्कुल नेचुरल ऐसा पाउडर बनाया है, बिल्कुल टेस्टी है, बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक खा सकते हैं। एक स्पून दिन भर में आप इसे दूध के साथ, पानी के साथ या फिर ऐसे भी फक्की मार के खा लेते हैं तो 100 साल तक आपके हड्डियों में दर्द नहीं होगा, हड्डियों से जुड़े कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे। हम एक इफेक्टिव acupressure पॉइंट भी देखेंगे जो बॉडी में calcium की कमी को नहीं आने देता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये टेस्टी पाउडर बनाने के लिए सबसे फर्स्ट इंग्रेडिएंट हमें लेना है सफ़ेद तिल। ये मैंने भून के रखा है, 5 स्पून हम सफ़ेद तिल लेंगे। ये जो सफ़ेद तिल होता है ये हड्डियों के लिए वरदान की तरह काम करता है। इसमें calcium, magnesium, zinc, selenium और एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है जो ब्रेन से लेकर कई हेल्थ इश्यूज दूर करने में काफ़ी हेल्पफुल माना गया है। मैं हमेशा आपको कई वीडियोस में बताती हूँ कि हम लेडीज़ में हड्डियों से जुड़े कई प्रॉब्लम्स आते हैं तो दिन भर में एक स्पून आप सफ़ेद तिल भी खा लेते हैं तो कमर दर्द से लेकर एडिया दर्द जो करती है, हड्डियों से जुड़े तमाम प्रॉब्लम्स इससे क्लियर होते हैं। दिन भर में एक स्पून सफ़ेद तिल हर लेडीज़ को ज़रूर खाना चाहिए। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हमने इसमें ऐड किया है वो भी काफ़ी टेस्टी है। आधी कटोरी भुने हुए काले चने हमें इसमें ऐड करने हैं। इसमें ढेर सारा आयरन, calcium, प्रोटीन पाया जाता है जो हमारे बॉडी को पोलाद की तरह बनाने में हेल्प करता है, काफ़ी एनर्जेटिक फील करवाता है और इसके साथ ही हमारी हड्डियों में जो सूजन और दर्द होता है उसे दूर करने में भी ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम इसमें थोड़ा सा गुड़ ऐड करेंगे। अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है तो गुड़ आप स्किप भी कर सकते हैं। बच्चे खाना पसंद करते हैं या फिर बच्चों को आपको खिलाना है तो ज़्यादा क्वांटिटी में गुड़ को ऐड करना है तो आप इसके जब भी इसकी आप पाउडर बनाते हैं तो इसका लड्डू भी बना सकते हैं जो बच्चे बिल्कुल आराम से खाएंगे। गुड़, तिल और चने तीनों एक साथ जब भी मिल जाते हैं तो इसमें ढेर सारा calcium होता है जो हमारे हड्डियों को काफ़ी स्ट्रांग बनाता है। ये तीनों चीज़ों को हमें मिक्स करना है और मिक्सी जार में इसके फाइन पाउडर बना लेनी है। हड्डियों को पोलाद बनाने वाला ये टेस्टी सा पाउडर बनके बिल्कुल तैयार है। बच्चे से लेकर बुजुर्गों तक सभी इसे पी सकते हैं, खा सकते हैं, चबा कर भी खा सकते हैं दिन भर में कभी भी, इसका कोई ऐसा टाइमिंग नहीं है। आप दूध के साथ या दूध में मिलाकर इसे पीते हैं तो सोने पे सुहागा, ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। अब देखेंगे इफेक्टिव acupressure पॉइंट जो हमारे बॉडी में calcium की कमी को नहीं आने देता है। अगर आपके बॉडी में calcium की लेवल कम है तो उसे नियंत्रित करता है। उसे के सेवन नाम से जाना जाता है और मिडल फिंगर में यहाँ पर हमें ये मिलता है जहाँ मैंने लोकेट किया है, रिंग फिंगर के साइड में, सेंटर छोड़ के थोड़ा सा साइड में यहाँ पर ये पॉइंट मिल जाता है। इसे दिन भर में कभी भी एक मिनट के लिए प्रेश, प्रेशर देना है, छोड़ना है, प्रेशर देना है, छोड़ना है। ये प्रोसेस दिन भर में एक टाइम आप कर लेते हैं तो ये आपके किडनी को भी डिटॉक्स करता है ऑल ओवर हेल्थ के लिए भी काफ़ी बेस्ट होता है। सबसे पहले एक बात क्लियर कर लेते हैं कि अगर आप यंग हैं और आपके हड्डियों से कटकट की आवाज़ें आ रही है लेकिन इसमें दर्द और सूजन नहीं है तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। हमारे बॉडी में जैसे भी गैस और वात बढ़ता है तो इसके कारण ये कटकट की आवाज़ें स्टार्ट हो जाती हैं। आपको डाइजेशन को इम्प्रूव करना है, ढेर सारा पानी पीना है तो ये प्रॉब्लम्स धीरे धीरे कम हो जाती है। आपके हड्डियों से कटकट की आवाज़ें आ रही है और आपकी एज अगर 40 या 40 के बाद की है तो जल्द से जल्द आपको ओवरऑल हेल्थ पर ध्यान देना है। गठिया, osteoarthritis या फिर यूरिक एसिड की कमी के कारण ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं हड्डियों से जुड़े। क्या होता है ना कि हमारे हड्डियों के बीच में एक कुशनिंग होती है जिसे कार्टिलेज कहा जाता है। ये कार्टिलेज जैसे भी एक दूसरे पर रगड़ खाता है, ये जब भी घिसता है तो ऐसी कटकट की आवाज़ें स्टार्ट हो जाती है। मैंने जो आपको दो इफेक्टिव उपाय बताए हैं, जो पाउडर है वो भी आप रोज़ ले सकते हैं और ये जो एक्यूप्रेशर पॉइंट मैंने आपको बताया है ये भी आपको रोज़ करना है, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अगर आपको इसके अच्छे परिणाम मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.